नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की पाँच अक्टूबर दो हज़ार बीस और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। इससे पहले कि हम आज का एडिटोरियल डिस्कस करना स्टार्ट करें, ब्रीफ में हम एनालाइज करते हैं कल हुए प्रीलिम के एग्जाम को। सबसे पहले तो आप ये जानिए कि इस बार के प्रीलिम में यू पी एस सी ने कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस पूछे हैं। देखो, ये अंदाज़ा है क्योंकि टीचर्स की जो राय है वो वेरी कर सकती है। जैसे एक टीचर ये मान सकता है कि क्वेश्चन इन्वायरमेंट का है ये, दूसरा टीचर बोल सकता है सेम क्वेश्चन इन्वायरमेंट का नहीं है, ये ज्योग्राफी का है या फिर एग्रीकल्चर का है। तो ये अंदाज़ा है। सबसे पहले बात करें art and culture and history की। इन सेक्शंस से यू पी एस सी ने उन्नीस के आसपास क्वेश्चंस पूछे हैं। पॉलिटी से यू पी एस सी ने इस बार के प्री में सोलह के आसपास क्वेश्चंस पूछे हैं, साइंस एंड टेक से ग्यारह क्वेश्चंस, एग्रीकल्चर से दस क्वेश्चंस। देखो, एग्रीकल्चर से इस बार यू पी एस सी ने इतने ज़्यादा क्वेश्चन पूछे हैं कि अलग से सेक्शन बनाने की आवश्यकता पड़ गई। अदरवाइज तो यू पी एस सी एग्रीकल्चर से कम ही क्वेश्चन पूछा करती थी, उनको हम इन्वायरमेंट में इंक्लूड कर लेते थे या फिर ज्योग्राफी में इंक्लूड कर लेते थे। बट इस बार एग्रीकल्चर पर यू पी एस सी ने काफ़ी फोकस किया है। इकोनॉमिक्स से यू पी एस सी ने सत्रह के आसपास क्वेश्चंस पूछे, I R से तीन, ज्योग्राफी से छः और मिसलेनियस सेक्शन से पूछे पाँच के आसपास क्वेश्चंस। मिसलेनियस जैसे schemes, for example Kisan credit card scheme. अगर देखो एक शब्द में अगर पूछो कि एग्जाम कैसा था, तो इसमें तो कोई संदेह नहीं है, कोई डाउट नहीं है, एग्जाम जो था वो डिफिकल्ट था। पिछले कुछ सालों में अभी तक का सबसे डिफिकल्ट एग्जाम था इस बार का प्रीलिम। कुछ सब्जेक्ट से संबंधित क्वेश्चंस आसान थे, जैसे पॉलिटी से संबंधित क्वेश्चंस सोल्व करने लायक थे, इवन इकोनॉमी से संबंधित क्वेश्चंस भी सोल्व करने लायक थे। बट कुछ सब्जेक्ट्स के क्वेश्चंस तो काफ़ी डिफिकल्ट थे। फॉर एग्जाम्पल हिस्ट्री डिफिकल्ट इसलिए भी क्योंकि जो कन्वेंशनल सोर्सेज हैं, फॉर एग्जाम्पल स्पेक्ट्रम, इनसे क्वेश्चंस नहीं आए और एंशिएंट, मेडिवल, इन सेक्शन से जो क्वेश्चन आए वो भी जो सोर्सेज आमतौर पर बच्चों के द्वारा पढ़े जाते हैं जैसे ओल्ड एन सी ई आर टीज, वहां से क्वेश्चंस नहीं आए। इस वजह से बहुत सारे क्वेश्चंस अनआंसरेबल थे। देखो, कई क्वेश्चंस तो ऐसे थे कि इवन इंटरनेट पर बहुत ज़्यादा सर्च करने के बावजूद सही ढंग से पता नहीं लग पा रहा है कि क्वेश्चन का आंसर है क्या। मतलब इंटरनेट पर रिसर्च करने के बावजूद भी आंसर का नहीं पता लग रहा है। और ये एक्सपेक्ट करना कि जो स्टूडेंट्स हैं वो स्ट्रेस इंड्यूस्ड एग्जामिनेशन हॉल में जल्दी से उन क्वेश्चंस को सोल्व कर देंगे, ये गलत है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल भी देता हूँ। एक क्वेश्चन यू पी एस सी ने पूछा है बुक के बारे में, गणेश जी के द्वारा एक बुक लिखी है देश की कथा। अब देखो, जो क्वेश्चन यू पी एस सी ने पूछा है इतने डेप्थ में स्टेटमेंट्स फ्रेम की हैं, या तो कोई कैंडिडेट उस क्वेश्चन को कॉमन सेंस की अप्रोच से सोल्व कर सकता है जो कि हमेशा सही नहीं होती, अदरवाइज जिसने उस बुक को पढ़ा हो वही सोल्व कर सकता है। तो कन्वेंशनल सोर्सेज से ये सब क्वेश्चंस नहीं आए हैं। और डिफिकल्ट पेपर के डिफिकल्ट होने के दूसरे भी रीजंस हैं। पेपर लेंथी था, बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसमें तीन चार पांच स्टेटमेंट्स हैं। तो काफ़ी सारे कैंडिडेट्स का ये भी कहना है कि हम सेकंड या फिर थर्ड राउंड तक पहुंच ही नहीं इसके, क्योंकि पेपर काफ़ी ज़्यादा लेंथी था। इवन पिछले तीन चार सालों में जो यू पी एस सी कई सिंपल क्वेश्चंस पूछती थी रिपोर्ट्स के बारे में, ये रिपोर्ट कौन जारी करता है, या इंडेक्स के बारे में, या फिर आसान स्कीम्स के बारे में, वो क्वेश्चंस यू पी एस सी ने नहीं पूछे हैं। हालांकि स्कीम के बारे में कुछ क्वेश्चंस तो पूछे हैं, for example Kisan credit card scheme या फिर लीगल एड के बारे में, ये नई स्कीम्स तो है नहीं। और ये भी जो क्वेश्चन पूछे हैं ना, एलिजिबिलिटी पे ज़्यादा फोकस किया है। जैसे फ्री लीगल सर्विसेज हासिल करने के लिए कंडीशंस क्या क्या हैं, ट्रांसजेंडर की मैक्सिमम इनकम कितनी होनी चाहिए, सीनियर सिटीजन्स की मैक्सिमम इनकम कितनी होनी चाहिए, आम सिटीजन्स की मैक्सिमम इनकम कितनी होनी चाहिए। इतने ज़्यादा डिटेल से कौन याद रखता है, मतलब किसकी इनकम कितनी होनी चाहिए फ्री लीगल एड हासिल करने के लिए। और बिल्कुल फैक्चुअल क्वेश्चन है, ऐसा दो लाख तीन लाख, ये इसे तो आप बिल्कुल कंसेप्चुअल क्वेश्चन नहीं कह सकते जिसमें माइंड की एप्लीकेशन का इस्तेमाल हो। किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम से संबंधित जो क्वेश्चन है उसमें हालांकि थोड़ी सी कॉमन सेंस लग सकती है कि जो एड मिलती है किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम की सहायता से, जो लोन मिलता है उसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ किया जा सकता है। तो इन एग्जाम्पल्स के बेस पे आप ये कह सकते हो कि जनरली यू पी एस सी जैसे क्वेश्चंस पूछ लेती है कि ये स्कीम कौन सी मिनिस्ट्री में आती है या फिर स्कीम किससे संबंधित है, उस टाइप के क्वेश्चंस यू पी एस सी ने नहीं पूछे हैं। और ओवरऑल बात करें कि पेपर कैसा था, कंसेप्चुअल पेपर था या फिर फैक्ट्स ज़्यादा पूछे हैं, देखो जनरलाइज नहीं कर सकते। बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो अच्छे हैं जिनमें माइंड की एप्लीकेशन का इस्तेमाल होता है, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस हैं, लेकिन बहुत सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस भी हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस हैं कि साइबर इंश्योरेंस में क्या क्या कवर होता है, कंप्यूटर को डैमेज हो, नया कंप्यूटर खरीदना हो, ये कवर होता है या फिर नहीं होता है, लीगल केस लड़ना पड़े, कोई कोर्ट में केस लड़ना पड़े, वो कवर होता है या फिर नहीं कवर हो, होता है। I R D I की वेबसाइट पर जाके डिटेल से देखने पर पता लगता है कि क्या क्या एक्सक्लूडेड होता है साइबर इंश्योरेंस में, क्या क्या इंक्लूडेड होता है, और फिर भी वेग है। वैसे प्रॉपर्टी जो डैमेज है वो कवर नहीं होता है, मतलब कंप्यूटर डैमेज हो गया साइबर अटैक के दौरान, ये कवर नहीं होता है। बट कुछ वेबसाइट्स ऐसी भी हैं जो ये बोलती हैं कि कई cyber insurance companies property damage भी कवर करती हैं। तो अब ये यू पी एस सी की इंटरप्रिटेशन पे है। तो कहने का मतलब है कि ये जो क्वेश्चंस हैं, कोई दावा करे कि कॉमन सेंस से मैं सोल्व कर सकता हूं तो ठीक है भाई, कोई बात नहीं, कॉमन सेंस सबकी अलग अलग होती है। अदरवाइज वैसे तो सोल्व होने वाले ये क्वेश्चंस नहीं है कि आप पढ़ के सोल्व कर दो, वैसे क्वेश्चंस ये नहीं थे। काफ़ी सारे क्वेश्चंस ऐसे थे जो एलिमिनेशन से सोल्व हो सकते थे। जैसे ये क्वेश्चंस देखिए, डेजर्ट नेशनल पार्क से संबंधित आप दूसरी स्टेटमेंट देखिए, there is no human habitation inside the park. India इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन वाला देश है, एक सौ तीस करोड़ लोग, ये तो देखो असंभव सी बात लगती है कि ह्यूमन हैबिटेशन ना हो पार्क के अंदर। तो इस स्टेटमेंट को आप निकाल दोगे तो फिर सी आंसर हो जाता है। कुछ दूसरे हम देखें जो एलिमिनेशन की टेक्निक से सोल्व हो सकते थे। दूसरी स्टेटमेंट देखिए, ऑल अदर फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर्स, थोड़ा सा एक्सट्रीम हो जाता है, इसे अगर रिमूव करें तो फिर सी आंसर हो जाता है। नेक्स्ट, ये किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम वाला जो हमने डिस्कस किया कि ये थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाने से सोल्व हो सकता है। देखो किसान नाम है स्कीम में ही, तो किसानी के लिए ही पैसा इस्तेमाल होगा जो लोन पर लिया जाएगा इस क्रेडिट कार्ड की सहायता से। फैमिली का घर बनाने के लिए इस्तेमाल नहीं होगा, ऐसा थोड़ा सा लगता है कॉमन सेंस लगा के। अगर पांचवा एलिमिनेट हो जाएगा तो सी आंसर नहीं, सॉरी बी आंसर हो जाएगा। बाकी सभी में पांचवा है लेकिन बी में पांचवा नहीं है। ये देखिए आप, एलिफेंट से संबंधित क्वेश्चन था। An elephant can normally go on calving till the age of forty years only. इसको आप एलिमिनेट करोगे तो फिर दो ऑप्शंस आपके एलिमिनेट हो जाएंगे, दो बच जाएंगे। क्वेश्चन तो हालांकि सोल्व नहीं होता है। जनरली देखो हम काफ़ी बार ये डिस्कस करते हैं और आपने भी ये सुना होगा कि किसी टेक्नोलॉजी की एप्लीकेशंस के बारे में अगर यू पी एस सी पूछे तो जनरली सभी स्टेटमेंट्स सही होती हैं। तो कुछ ऐसा ही देखने को मिला इस बार के पेपर में। साइंस एंड टेक में यू पी एस सी ने टेक्नोलॉजीज की एप्लीकेशंस पे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे हैं, जैसे कार्बन नैनोट्यूब, इससे संबंधित ये चारों जो स्टेटमेंट्स हैं वो सही हैं। यहां पर देखिए ये भी ड्रोन की एप्लीकेशन से संबंधित क्वेश्चन था और इसमें भी सारी स्टेटमेंट सही लग रही हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजी से संबंधित, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी की एप्लीकेशन से संबंधित क्वेश्चन है, इसमें भी सारी जो स्टेटमेंट्स हैं वो सही लग रही हैं। देखो ये जो कीज़ है ना, ये ऐसा कुछ नहीं है कि फाइनल है, आपको ऐसा लगा हो कि आंसर इसमें गलत मार्क करके रखा है। ये सिर्फ आपको एग्जाम्पल देने के लिए है कि काफ़ी क्वेश्चंस थे ऐसे जो एलिमिनेशन से सोल्व किए जा सकते थे। बट हाँ, इस बात को मानना पड़ेगा कि एग्जामिनेशन हॉल के बाहर एलिमिनेशन से क्वेश्चन सोल्व करना या फिर कॉमन सेंस लगाना आसान होता है, बोलना आसान होता है, लेकिन वहाँ पे एग्जामिनेशन हॉल में बैठ के जहाँ पे इतना जल्दी जल्दी क्वेश्चन सोल्व करने होते हैं, स्ट्रेस इतना ज़्यादा होता है, तो उतनी प्रोडक्टिविटी, उतनी एफिशिएंसी वहाँ पर एक्सपेक्ट करना ये गलत है। अब बात करते हैं टेक अवेज की। क्या कुछ हमसे क्या कुछ हम सीख सकते हैं इस एग्जाम के एनालिसिस से। देखो, एक सेंस में यू पी एस सी ने अपना ट्रेंड जो है वो मेंटेन किया है। पिछले तीन चार सालों में आपने देखा होगा यू पी एस सी क्या करती है, कुछ क्वेश्चंस आसान पूछ लेती है। जैसे इस बार भी पॉलिटी के जो क्वेश्चंस थे वो सोल्व करने लायक थे, इकोनॉमी के क्वेश्चंस भी सोल्व करने लायक थे, और कुछ क्वेश्चंस यू पी एस सी ऐसे पूछती है जो बिल्कुल हवा ही नहीं लगती, मतलब समझ में ही नहीं आता कि कहां से पूछ लिया। तो हर बार यू पी एस सी ऐसा कर रही है पिछले तीन चार सालों से। इस बार भी यू पी एस सी ने ऐसा ही किया है, बट इस बार वेग क्वेश्चंस की संख्या ज़्यादा है, मतलब ऐसे क्वेश्चंस जिनके बारे में हवा नहीं लगती उन क्वेश्चंस की संख्या ज़्यादा है। तो आप एक चीज़ तो जान लीजिए, जिनको अगली बार पेपर देना है, मतलब जिनका अगली बार फर्स्ट अटेम्प्ट होगा दो हज़ार इक्कीस में, आसान क्वेश्चंस को गलत आप बिल्कुल नहीं कर सकते। ये तो आप अफोर्ड नहीं कर सकते कि जो आसान क्वेश्चंस हैं उनको आप गलत करो, समझ गए। और इसके अलावा कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पे काफ़ी फोकस करना होगा और कॉमन सेंस का इस्तेमाल करना ये शुरू से ही सीखना होगा। एग्जाम से पहले एलिमिनेशन टेक्निक के बारे में जानना नहीं चलेगा काम, क्योंकि कॉमन सेंस की जो अप्रोच है ना वो धीरे धीरे डेवलप होती है। कॉमन सेंस मतलब क्वेश्चन को एग्जामिनर के माइंडसेट से समझना, एक आम आदमी के इंसान नज़रिए से समझना, गवर्नमेंट के नज़रिए से समझना, क्या ये होना चाहिए नहीं होना चाहिए। इस प्रकार की अप्रोच आप शुरुआत से ही सीखने पर जोर दीजिए। मतलब क्वेश्चंस की जब आप प्रैक्टिस करो तो आपको क्वेश्चंस नहीं भी आते हैं तो भी उनको सोल्व करने की कोशिश कीजिए, अपना थोड़ा सा कॉमन सेंस का इस्तेमाल करके, धीरे धीरे प्रैक्टिस होती जाएगी।
इसके बाद देखो पॉलिटी में भी जो क्वेश्चंस थे वो इतने सिंपल नहीं थे, हालांकि हाँ सोल्व करने लायक थे अगर कंपेयर करें, हिस्ट्री से कंपेयर करें, बट क्वेश्चंस कई ऐसे थे जो कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग डिमांड करते हैं। जैसे गांधी और मार्क्सिज्म में क्या कॉमन है। देखो लक्ष्मीकांत में क्या है कि सारी जो इंफॉर्मेशन है वो स्पून फीडिंग की तरह है, कंसेप्ट्स बनते तो हैं लेकिन कई टॉपिक्स में नहीं बन पाते हैं कंसेप्ट्स। सुभाष कश्यप जैसे बुक है, सुभाष कश्यप की जो बुक है, इनकी बुक्स में कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पे ज़्यादा फोकस होता है। देखो ध्यान से सुनिएगा, मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि आप लक्ष्मीकांत छोड़ दीजिए, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है कि आप वो बुक्स जिनसे आपके कंसेप्ट्स बनते हैं और वो जल्दी कवर कर पाते हो तो ऐसी बुक्स आप पढ़ सकते हो। जैसे सुभाष कश्यप की जो बुक है जल्दी कवर हो जाती है, तो कंसेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए आप इनकी बुक को पढ़ सकते हो ताकि आपके कंसेप्ट्स स्ट्रॉन्ग हो जाएं। वैसे ही एक बुक है डी डी बसु, लेकिन डी डी बसु की जो लैंग्वेज है वो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है, मतलब जो लीगल लैंग्वेज नहीं होती डिफिकल्ट वकीलों वाली, वैसी लैंग्वेज है डी डी बसु की। इसके बाद देखो एडिटोरियल डिस्कशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है प्री के लिए भी, क्योंकि एडिटोरियल डिस्कशन में कंसेप्ट्स बनते हैं, इश्यूज के बारे में समझ आती है, जिसका इस्तेमाल होता है क्वेश्चंस को सोल्व करने में। तो ऐसा मत सोचिएगा कि जो एडिटोरियल डिस्कशन है वो मेंस के लिए है, नहीं। जिस प्रकार से यू पी एस सी क्वेश्चन पूछ रही है, एडिटोरियल डिस्कशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इश्यूज़ की समझ डेवलप करने के लिए। और सबसे लास्ट में देखो, आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो अपनी परफॉर्मेंस से हो सकता है उतना सेटिस्फाई ना हो जितने आपने एफर्ट्स लगाए। आपको शिकायत भी होगी कि यू पी एस सी क्वेश्चन कहाँ से पूछ लेती है, क्या किया जाए, कहाँ से पढ़ा जाए। देखो आपके जितने भी जो कंसर्न्स हैं ना वो जायज़ हैं, बट प्री तो अब हो चुका है। एनी how आपको मेंस की तैयारी तो स्टार्ट करनी ही चाहिए, क्योंकि आपने अगर आंसर कीज से मैच किए होंगे अपनी परफॉर्मेंस तो आपको कुछ ना कुछ स्कोर मिला होगा, लेकिन वो स्कोर फाइनल नहीं है। बहुत मुश्किल आ रही है कीज डेवलप करने में, क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनका आंसर इवन बहुत ज़्यादा रिसर्च करने से भी पता नहीं लग पा रहा है। तो इस बार यू पी एस सी की जो कीज़ आएंगी उसमें काफ़ी डिफरेंस मिलेगा कोचिंग सेंटर की कीज़ से। मतलब किसी कोचिंग सेंटर का दो गलत हो सकता है, किसी का तीन हो सकता है, हो सकता है कि एक आधा ऐसा हो जिसके सारे ठीक हों, बट संभावना कम है। तो कहने का एसेंस ये है, अभी जो भी आपका स्कोर बन रहा है उसे आप फाइनल मत मानिए, आपका स्कोर इंक्रीज हो सकता है और कट ऑफ भी कम ही जाने की संभावना है। और अगर आपका बहुत भी कम ज़्यादा कम बन रहा है तो भी तो देखो रिलैक्स होने की तो आवश्यकता है नहीं।
तैयारी तो करनी ही चाहिए, टाइम वेस्ट करने से तो कोई फ़ायदा है नहीं। तो इस प्रकार से हमने ब्रीफ में एग्ज़ाम का एनालिसिस किया। अब चलिए एडिटोरियल डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। आज के डिस्कशन का पहला जो आर्टिकल है वो armed forces as a cover से संबंधित है। आर्टिकल का एसेंस देखो ये है कि गवर्नमेंट जो है, सेंट्रल गवर्नमेंट की बात की जा रही है, वो आर्म्ड फोर्सेस को एज ए कवर इस्तेमाल कर रही है क्रिटिसिज्म से बचने के लिए। इन सभी एस्पेक्ट्स को हम डिस्कस करेंगे इस आर्टिकल में। सबसे पहले आर्टिकल में ये बोला जाता है, जो अभी इंडिया और चाइना के बीच में टेंशन्स हैं, इन टेंशन्स को हैंडल करना सरकार का काम है। डिप्लोमेसी की सहायता से इन टेंशन्स को दूर करना चाहिए किसी भी सरकार को फिलहाल की सिचुएशन में। लेकिन सरकार मिलिट्री को आगे कर रही है ताकि जनता से होने वाले क्रिटिसिज्म से सीधा सीधा बचा जा सके। समझ गए? मतलब जैसे ही देखो ये पता लगा कि चाइना ने हमारी टेरिटरी को कैप्चर किया है, तो उसके बाद डिप्लोमेटिकली सरकार को इस इशू को सोल्व करना स्टार्ट कर देना चाहिए था। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा स्टेटमेंट जारी करनी चाहिए थी समय समय पर, ऐसा नहीं हुआ। मिलिट्री लेवल पे बातचीत चल रही है और मिलिट्री ही स्टेटमेंट्स को जारी कर रही है। तो राइटर के अनुसार इसमें ऐसा गवर्नमेंट इसलिए कर रही है ताकि अगर कोई भी क्रिटिसिज्म होता है तो वो आर्म्ड फोर्सेस का हो, सरकार का क्रिटिसिज्म ना हो। इसके बाद आर्टिकल में यह बोला जाता है, देखो आर्म्ड फोर्सेस को पॉलिटिकल डिबेट में इंक्लूड नहीं करना चाहिए। किसी भी डेमोक्रेसी में आर्म्ड फोर्सेस को पॉलिटिक्स से बिल्कुल अलग रखना चाहिए, बट गवर्नमेंट बिल्कुल माइक्रो लेवल पे जाके चीज़ें डिसाइड कर रही है। जैसे जो मिलिट्री लीडर्स जाएंगे, जो मिलिट्री ऑफिसर्स जाएंगे चाइना के ऑफिसर से बात करने के लिए, वो कौन होंगे, एजेंडा क्या होगा, क्या क्या आर्गुमेंट्स दिए जाएंगे, इस प्रकार से माइन्यूट लेवल पे सरकार चीज़ें डिसाइड कर रही है। ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अब यूं ऐसा दिखेगा ना कि कुछ मिलिट्री ऑफिसर्स सरकार के चहेते हैं, अगली जब सरकार आएगी तो उनको लगेगा ये ऑफिसर्स पुरानी सरकार के चहेते हैं, तो तो मिलिट्री को पॉलिटिक्स से सेपरेट रखना चाहिए। इवन एक और एग्जांपल देते हैं राइटर, काफ़ी बार सरकार पॉलिटिकल डिसीजंस को लिंक कर देती है मिलिट्री की प्रेस्टीज से। सरकार इस प्रकार की बातें बोलती है, क्या आपको आपकी मिलिट्री पर भरोसा नहीं है, आर्मी पर भरोसा नहीं है। तो इसका नतीजा ये निकल सकता है कि जनता का जो विश्वास है वो कम हो सकता है मिलिट्री में। इसके बाद नेक्स्ट एस्पेक्ट आता है कि सरकार जवाब नहीं दे रही है स्टैंड ऑफ पे। सबसे पहली बार देखो प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा उन्नीस जून को बोला गया ऑल पार्टी मीट में सिचुएशन के बारे में, चाइना के साथ जो सिचुएशन है। प्रधानमंत्री मोदी ने उस समय कहा ना कोई वहां हमारी सीमा में घुस आया है और ना, ना ही कोई घुसा हुआ है, ना कि हमारी कोई पोस्ट किसी दूसरे के कब्जे में है। मतलब ये सारी बातें प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा बोली गई थी। राइटर ये बोलते हैं कि बाद में सरकार को इन स्टेटमेंट्स को क्लैरिफाई करना पड़ा और कई लेवल की जो मिलिट्री टॉक्स हुई हैं इंडिया और चाइना के बीच, हर लेवल की टॉक्स में जो हमारे इंटरलोक्यूटर्स होते हैं वो डिफेंसिव होते हैं। चाइना के इंटरलोक्यूटर्स बोलते हैं देखो आपके प्रधानमंत्री ने भी बोला है कि हमारी सीमा में कोई नहीं घुसा है, मतलब हम जो हैं वो हमारे लैंड पर ही हैं। तो वो जो स्टेटमेंट दी गई थी ना प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा, वो थोड़ी वेग स्टेटमेंट थी बाद में जिसको क्लैरिफाई करना पड़ा था। उसके बाद एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री ने अभी तक बॉर्डर क्राइसिस पे ज़्यादा कुछ नहीं बोला है। डिफेंस मिनिस्टर ने भी बहुत सोची समझी हुई स्टेटमेंट दी बॉर्डर क्राइसिस पर, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। जबकि देखो कंपेयर करें हम ब्रिटिश पार्लियामेंट से, वहां पर प्रधानमंत्री टफेस्ट क्वेश्चंस का आंसर देते हैं। इवन राज्यसभा के जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं उन्होंने डिफेंस मिनिस्टर को कहा कि आप लीडर ऑफ अपोजिशन को ब्रीफ कर दीजिए अलग से इस इशू के बारे में, लेकिन दो हफ्ते बीत गए उस बात को, अभी भी हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने लीडर ऑफ अपोजिशन को इस इशू के बारे में नहीं बताया है डिटेल से। अभी देखो ये भी नहीं पता हमें कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी जो कि हाईएस्ट अथॉरिटी है इंडिया की नेशनल सिक्योरिटी से संबंधित मामलों में, क्या ये बॉडी मिली भी है या फिर नहीं मिली है। एक बार भी पिछले पाँच महीनों में क्या उनके द्वारा इस इशू को डिस्कस किया भी गया है या फिर नहीं किया गया है। इवन जब देखो उन्नीस सौ निन्यानवे का कारगिल वार हुआ था तो उस समय भी एन डी ए की सरकार थी। उस समय डेली बेसिस पे जो सीनियर मिनिस्टर्स थे वो अवेलेबल थे मीडिया का आंसर करने के लिए, मीडिया की वो क्वेरीज लेते थे। लेकिन अब सरकार जो है क्वेश्चंस का आंसर्स नहीं दे रही है। सरकार का तर्क ये है कि ये सेंसिटिव ऑपरेशनल इश्यूज हैं, इनको पब्लिक में डिस्कस नहीं किया जा सकता। बट देखो ये गलत है, बहुत सारे इररिलेवेंट एस्पेक्ट्स हैं, मतलब इशू से संबंधित एस्पेक्ट्स हैं जिन पर गवर्नमेंट जवाब दे सकती है। इवन मिलिट्री जो इश्यूज ब्रीफ करती है, मतलब स्टेटमेंट्स देती हैं पब्लिक में, अनऑफिशियली काफ़ी सारी जो डिटेल्स हैं मिलिट्री के द्वारा बताई जाती हैं, क्योंकि उन्हें पता है ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो ये बहाना बना के गवर्नमेंट आंसर नहीं देती, ये गलत है। एक रीज़न वैसे ये भी हो सकता है सरकार जो दे सकती है कि देखो हमें फ्री हैंड चाहिए चाइना के साथ फिलहाल सिचुएशन को टैकल करने में, अगर हम आंसर्स देंगे तो हमारे लिए सिचुएशन मैनेज करना मुश्किल हो पाएगी। तो हाँ, ये गवर्नमेंट का जो तर्क है थोड़ा वैलिड है। काफ़ी बार ऐसी चीज़ें होती हैं जो पब्लिक से छुपानी पड़ती हैं। फॉर एग्जाम्पल हो सकता है कि सरकार जो है वो चाइना से नेगोशिएट कर रही हो इश्यूज़ को फाइनली सेटल डाउन करने के लिए, बट फिलहाल जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके अनुसार ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा है। नेक्स्ट पॉइंट, पब्लिक ओपिनियन का इस्तेमाल किया जा सकता है इश्यूज़ को टैकल करने में, और इसके एग्जाम्पल्स भी दिए जाते हैं। जैसे देखो जब यू एस ए के राष्ट्रपति भारत में आए थे दो हज़ार तीन में, तो उस समय भारत पर बहुत ज़्यादा दबाव था कि इराक वार में यू एस ए का साथ दिया जाए और फोर्सेस भेजी जाएं। बट अटल बिहारी वाजपेयी जो उस समय प्रधानमंत्री थे, उन्होंने ओपोजिशन को बोला कि आप प्रोटेस्ट कीजिए इसके खिलाफ कि सरकार ना भेज पाए अपनी ट्रूप्स इराक में, ताकि पब्लिक ओपिनियन का बहाना बना के यू एस ए को मना किया जा सके कि देखो इंडिया में तो प्रोटेस्ट चल रहे हैं सरकार के खिलाफ, तो हम हमारी जो फोर्सेज हैं वो इराक में नहीं भेज सकते। तो इस प्रकार से बल्कि ओपोजिशन की सहायता से सरकार दूसरे देश से अच्छे से नेगोशिएट कर सकती है। मतलब ओपोजिशन का बहाना बना के देखो ओपोजिशन का दबाव बहुत ज़्यादा है, आप हमारी टेरिटरी छोड़ दीजिए, बट सरकार ओपोजिशन को बता ही नहीं रही है कि फिलहाल सिचुएशन है क्या। इसके बाद आर्टिकल में बोला जाता है कि देखो सरकार जो ऑफिशियल इंफॉर्मेशन नहीं जारी करती इसके नुकसान भी काफ़ी होते हैं। नुकसान सबसे पहला तो ये होता है मिस इन्फॉर्मेशन ज़्यादा आ जाती है। देखो जहां इंफॉर्मेशन की कमी होगी वहां पे मिस इन्फॉर्मेशन ज़्यादा आ जाएगी। जर्नलिस्ट जो है वो चीज़ों को बढ़ा चढ़ा के बताते हैं कि देखो हमारी जो मिलिट्री है इतनी कैपेबल है, चाइना भाग गया है। आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा जिंगोइज्म यानी उग्र राष्ट्रवाद कई मीडिया चैनल्स दिखाते हैं। इससे बल्कि सरकार की सिचुएशन और ख़राब हो जाती है। सरकार फिर डिफिकल्ट डिसीजंस ही नहीं ले पाती। सरकार को लगता है कि मीडिया में तो ये सब चल रहा है और अब हम ये डिसीजन लेंगे तो हमारी इमेज ख़राब हो जाएगी। तो एक्चुअल में सरकार अगर इंफॉर्मेशन दे तो मिस इन्फॉर्मेशन नहीं आएगी पब्लिक डोमेन में। जैसे पाकिस्तान का एग्जाम्पल दिया जाता है, जब देखो उन्नीस सौ इकहत्तर में जिस दिन पाकिस्तान की मिलिट्री ने सरेंडर किया, नब्बे हजार सैनिकों के ने सरेंडर किया, उस दिन पाकिस्तान का जो रेडियो है वो ये सब चीज़ें दिखा रहा था कि मिलिट्री जीत गई है, बहुत बढ़िया जीत हुई है। तो सोच के देखिए, मतलब इतनी ज़्यादा मिस इन्फॉर्मेशन अगर आप फैलाओगे तो सरकार अपनी ही सिचुएशन को क्रिएट, अपनी ही सिचुएशन को मुश्किल में डालेगी। लास्ट में कंक्लूजन में ये कहा जाता है बॉर्डर पे जो इश्यूज हैं वो देखो काफ़ी ज़्यादा सीरियस हैं। इसके साथ साथ इकोनॉमिक सिचुएशन ख़राब है, महामारी है, बट सरकार ऐसा लगता है जैसे इश्यूज की जिम्मेदारी लेने से भाग रही है ताकि पब्लिक के क्रिटिसिज्म से बचा जा सके। देखो डेमोक्रेसी में सरकार की अकाउंटेबिलिटी बनती है, जनता को जवाब देना। इस प्रकार से भागने से देश को ही नुकसान होगा, देश को इससे फायदा नहीं होना होने वाला है। तो सरकार इश्यूज की जिम्मेदारी ले, अपना पॉलिटिकल बेनिफिट ना देखे। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट हमारा article N C P C R के बारे में है। आप जी एस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। इन सभी एस्पेक्ट्स पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं N C P C R है क्या। ये देखो एपेक्स बॉडी है चाइल्ड राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए। पूरा नाम है National Commission for Protection of Child Rights. हमारे देश में चाइल्ड राइट्स को अपहोल्ड करना, मॉनिटर करना, फैसिलिटेट करना, ये सारे काम इस बॉडी के हैं।
बट अब हुआ क्या है, इस बॉडी के कामकाज पर काफ़ी सवाल उठ रहे हैं। प्राइमरी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस बॉडी की, चिल्ड्रन की वेलबींग को इंश्योर करना, इस जिम्मेदारी को ठीक से नहीं निभा पा रही है एन सी पी सी आर। इसके बाद थोड़ी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन, ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, सेटअप की गई थी दो हज़ार सात में, Commission for Protection of Child Rights Act दो हज़ार पाँच के अंतर्गत। कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आती है? Ministry of Women and Child Development. Zero से लेकर अठारह साल तक की एज के बच्चे के राइट्स को प्रोटेक्ट करना काम है इस बॉडी का। और चाइल्ड की डेफिनेशन भी इस एक्ट में यही डिफाइन की गई है कि वो बच्चे जिनकी एज जीरो से अठारह साल के बीच में है वो चाइल्ड हैं। हमने एक कन्वेंशन को अडोप्ट किया था, United Nations Convention on Rights of Children nineteen eighty nine, इसको रेटिफाई किया गया था उन्नीस सौ बानवे में। इस कन्वेंशन में जो भी चाइल्ड राइट्स दिए हुए हैं उनको प्रोटेक्ट करना, प्रमोट करना, डिफेंड करना, ये भी काम है इस बॉडी का। मेजर कंसर्न्स क्या हैं इस बॉडी के कामकाज से संबंधित? देखो, जो पावर्स या फिर ड्यूटीज हैं इस बॉडी की, उनमें से एक ये है चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस को मॉनिटर करना। अब सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इन्हें कहा गया था कि आप ऑडिट कीजिए इन इंस्टीट्यूशंस का। सोशल ऑडिट को इनिशिएट किया गया था दो हज़ार पंद्रह में, समझ गए? मतलब सुप्रीम कोर्ट ने इस बॉडी को बोला था कि आप चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस का सोशल ऑडिट कीजिए, जिसे स्टार्ट किया गया दो हज़ार पंद्रह में। तो इसके कंप्लीशन के बाद एन सी पी सी आर ने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स को डायरेक्शंस दी, आठ स्टेट के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स को डायरेक्शन दी कि आप सभी चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस को डी इंस्टीट्यूशनलाइज कर दीजिए, जो बच्चे हैं इन इंस्टीट्यूशंस के अंदर उनको भेज दीजिए, जिन जिन घरों के वो बच्चे हैं, और एक स्पेसिफिक पीरियड के अंदर उनको रिहेबिलिटेट कीजिए। मतलब स्किल वगैरह आप देना चाहते हो तो उन्हें स्किल दीजिए। लेकिन देखो, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस ने ऑब्जेक्शंस रेज किए हैं। सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस ने बोला है कि कई बच्चे इन चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस में ऐसे हैं जो ऐसी फैमिली से आते हैं जहां पे चाइल्ड अब्यूज होता है, वापस उन्हीं घरों में भेजना बच्चों को, इससे बच्चों को नुकसान पहुंचेगा, उनकी वेलफेयर सुनिश्चित नहीं हो पाएगी। तो होना यह चाहिए था कि case by case case by case basis पे असेसमेंट हो कि कौन से बच्चे को रिपेट्रिएट किया जाना है, कौन से बच्चे को वापस भेजा जाना है उस घर में जहां से वो आता है, ताकि बच्चे का एक्सप्लोइटेशन ना हो सके, नेग्लेक्ट ना हो सके, चाइल्ड अब्यूज ना हो सके। बट जो डिसीजन लिया गया है एन सी पी सी आर के द्वारा वो गलत है। नेक्स्ट पॉइंट, गांधी जयंती के मौके पर कई जो N G O run child care institutions हैं वहां पे रेड मारी गई एन सी पी सी आर के द्वारा, ये पता लगाने के लिए क्या फॉरेन फंड्स का मिसयूज तो नहीं हो रहा है। राइटर कहते हैं पहली तो बात, एफ सी आर ए का जो रेगुलेशन है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट, वो एन सी पी सी आर के मैंडेट से बाहर है। तो आप ये नहीं पूछ सकते एन जी ओ से कि फॉरेन फंड्स का मिसयूज कर रहे हो या फिर नहीं कर रहे हो, मतलब इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकते आप इससे संबंधित। बट N C P C R ने ऐसा किया कुछ इंडिविजुअल्स को टारगेट करने के लिए। कुछ ऐसे इंडिविजुअल्स जिन्होंने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का विरोध किया था, उनको टारगेट करने के लिए एन सी पी सी आर ने रेड मारी और जो इन्वेस्टिगेशन की गई उसकी टोन भी थोड़ी कम्युनल थी कि जो बच्चे हैं वो किस कम्युनिटी के हैं, हिंदू कम्युनिटी के हैं, मुस्लिम कम्युनिटी के हैं, रोहिंग्या हैं, ये सब चीज़ें। राइटर बोलते हैं देखो जो चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस होते हैं ना वो सेकुलर थीम पर आधारित होते हैं। नेक्स्ट क्रिटिसिज्म, वैसे देखो महामारी है तो एन सी पी सी आर की तो जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है। Child malnutrition, child labour, child abuse, child marriage, mental illness, ये सब इश्यूज ज़्यादा बढ़ गए हैं महामारी के समय में। लॉकडाउन में बच्चों की पढ़ाई है वो प्रभावित हो रही है। तो एन सी पी सी आर की ड्यूटी बनती थी ऐसी सिचुएशन में बच्चों की वेलफेयर पे बल्कि और ज़्यादा ध्यान दिया जाए, बट एन सी पी सी आर का जो फोकस है वो दूसरे ही इश्यूज पर है। लास्ट में राइटर ये कहते हैं देखो एन सी पी सी आर का फोकस इस बात पे होना चाहिए बच्चों की वेलफेयर सुनिश्चित करना और इस बॉडी को जिस उद्देश्य के साथ गठित किया गया था उन उद्देश्यों की पूर्ति करना। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया एन सी पी सी आर के बारे में कि एन सी पी सी आर अपना जो काम है वो ठीक से करें, ना कि प्रेजेंट गवर्नमेंट के इशारों पर अपने मैंडेट से बाहर जाके काम करें। तो आज की हमारी डिस्कशन में इतना ही है। एक इशू जो हमारा रह गया वो हम कल डिस्कस करेंगे और एक हमारा पुराना आर्टिकल भी बाकी है गैम्बलिंग को रेगुलेशन से संबंधित, उन दोनों को हम हमारे आने वाले दिनों के जो डिस्कशंस हैं उनमें इंक्लूड कर लेंगे। फिलहाल आज के इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.